गुपतों का पूर्वगामी सुंग शासकों को दाता है अगला कुश्चन है ब्रामभणों को भूमी दान में दिये जाने की प्रथा किन सासकों द्वारा सुरू की गई थी बहुत इंपोर्टेंट कुश्चन है कई बार ये पूछा गया है तो ये जो प्रथा है ना ब्राम्भनों को भूमी दान में दिये जाने की प्रथा ये सात वाहन सासकों द्वारा सुरू की गई थी सात वाहन जो की कणव सासकों के बाद सासन करते हैं सात वाहन यहां नलकन होगा तो सात वाहन सासकों द्वारा क्या करते हैं भूमी दान में द ये जाने की प्रथा शुरू की गई और इस प्रथा को क्या बोला जाता था अग्रहार मतलब की जो भूमी होती थी जो दान की रूप में दी जाती थी किसी भी वेक्ति को तो उसको अग्रहार भूमी कहा जाता था क्योंकि ये जो भूमी होती थी ये कर रही थोती थी या फिर बहुत कम इसमें कर देना होता था टेक्स देना होता था तो सातवाहन सासकों ने सरो प्रथम भूमी दान में दिये जाने की प्रथा की शुरूआद की थी काफी इंपॉर्टेंट है बहुत बार ये चीज़ पूछा गया है और इसके बाद कि जो भी सासक होंगे चाहे वो साथ वाहन कालीन समाज किस प्रकार कर था तो मात्र सत्तात्मक था ध्यान रखना मात्र सत्तात्मक जितने भी समाज हमने देखा है अधिकतर सब पित्र सत्तात्मक है लेकिन साथ वाहन समाज के संबंध में जो जांकरी प्राप्त होती है उससे इतिहासकारों का मानना है कि साथ साटवहन कालीन समाज मात्र सतात्मक रहा होगा अगला क्योष्चिन है किस नंचल साशकों द्वारां सीशे के सिख्के चलाए गए थे तो साटवहन सासकों सीशे के सिख्के चलाए गए थे बहुत बार जबहुत पूछा इतमाफो Capital सिख्क चलाए गए थे लेकिन जो साथ वहहं सासक्ते वो TJ rocks के सिसा का सिक्या चलाते दें इसके अलभा इन्होंने जो है पोटिन का भी चलाया था तो कई बार पुछा गयार Hasoc Natal साथ वहहं सासक्तों को किन ग्रंथों में आंद्र भृत्य एवं आंधर जातिय कहा गया है तो कहा पर इनको आंधर भृत्य एवं आंधर जातिय कहा गया है तो पुराणों में पुराणों में इनको जो है आंधर भृत्य आंधर जातिय कहा गया है अगला कुश्चिन देखे हैं साथ वाहन वंस का संस्थापक कौन था तो ये भी कहीं तो नामे आद रखेंगे सात करनी प्रथम इसने दो असुमेद यग्य और एक राजसुई यग्य किया था राजसुई यग्य असोमेद यग्य अगला कुछी दिखते हैं दख्छिना पत्पती अग दखिना पतपती अप्रती हत चक्र सात्वाहन कालीन किस सासक की उपादी थी तो ये दो उपादियां हैं दखिना पतपती और अप्रती हत चक्र ये किसकी उपादी थी तो वही सात करणी प्रथम जिसने दो असोमेध यग्य और एक राजसो यग्य किया था तो सात करणी प्रथम की ये दोनों उपादियां थी अगला कुश्चन है सात करणी प्रथम द्वारा जारी किये गए किस सिक्के से उसके मालव प्रदेश पर अधिकार इस पश्ट होता है तो इसके सिक्कों से पता चलता है कि इसका मालव प्रदेश पर अधिकार था तो किस सिक्के द्वारा तो इसका एक प्रकार का सिक्का होता था स्रीमांत स्रीमांत नहीं स्रीशात श्री सात श्री सात नाम का सिक्का जो कि मालाव प्रदेश में प्राफ्त हुआ है जो किसका था सात करनी प्रथम का तो इससे पता चलता है कि मालाव छेत्र में सात करनी प्रथम का अधिकार रहा होगा अगला question है शात्वाहन सासकों की राजधानी थी तो इनकी राजधानी क्या थी तो नामे आद रखेंगे प्रतिष्ठान ये जो है न गोदावरी नदी के तट पर इस्तित है प्रतिष्ठान इसी को पैठन भी बोला जाता है पैठन अथवा प्रतिष्ठान जो की गोदावरी नदी के तरड़ पर इस्तित है अगला कुशन देखते हैं पेरिपल्स ओफ इरिथिरियन सी के अनुसार साथ करणी प्रथम के समय कौन से बंदरगाह अंतरराष्ट्रिय व्यापार के लिए सुरक्षित थे तो इस समय अंतरराष्ट्रिय व्यापार भी काफी फलफूल रहा थ और एक ग्रंथ है पेरिपल्स ओफ इरिथिरियन सी इसका लेखक कौन है अभी तक जानकारी नहीं मिल पाई है अग्यात है इसका लेखक लेकिन पता चलता है कि यह कोई योनानी लेखक रहा होगा और यह जो है समुद्री यात्राइं किया करता था समुद्री यात्रा करने म में भारत के समुद्र तटों का अच्छे से वरणल किया है विजास करके जो बंदरगाह है और VHC क्म के साथ व्यापष होता है किन चीजों का व्यापष होता है तो इसके अनुसार साथ याद रखेंगे पहला तो सोपारा याद रखना दूसरा याद रखेंगे कल्यान तो ये दो जो है प्रमुक बंदरगाह थे अंतराश्टरी व्यापार के लिए काफी जाने जाते थे अगला कुस्चिन है शात्वाहन कालीन किस सासक द्वारा प्राक्रत भासा में गाथा सब् सब्तसकुमारी से विवह किया था तो ये किस ने विवह किया था तो श्रीवारा की राजधा स्रि-लंका की राजकुमारी थी उसका नाम था लीलावती राजकुमारी का आप लोगों याद रखना है लिलावती उसका नाम था और किसने उससे how किया था थो हाल हाल वही जिसने गाथा सबतसती लिखा था तो ध्यान पुत्र सात करनी और इस से रिलेटेट सायद एक मूवी भी बनी है दक्षन मतलब साउत में देखिएगा मैंने भी नहीं दिखी यह देखना चाहता हूं तो गौतमी पुत्र साथ करने काफी मतलब सकती साली सासक था अगला कुश्चन है सात्वाहन कालीन कौन सा सासक महान साहित्यकार था तो महान साहित्यकार सासक कौन था तो हाल जिसने गाथा सप्तसती लिखी स्री लंका की राजकुमारी लिलावती से विवहा किया अगला नासिक अभी लेक से सात्वाहन कालिन के सासक के विशय में जानकारी प्राप्त होती है तो यह जो है पुलुमावी करके एक सासक थे तो उनसे रिलेटेड बताया जाता है लेकिन तो गौतमी पुत्र सात करणी है ना उसका भी लेक यहां से प्राप्त हुआ है तो इसको अधि संप्रदाय के प्रवर्तक नागार्जुन सात्वाहन कालीन कि सासक के समकालीन थे नागार्जुन जिन्हों ने सुन्यवाद की खोज की थी तो यह किस सात्वाहन कालीन सासक के समकालीन थे आपको यह बताना है तो यह गौतमी पुत्र साथ करनी के समकालीन थे अगला कोश्चन है किस साथवाहन सासक ने सक महाच्छत्रप रुद्र दामन की पुत्री से विवाहा किया था यह जो सक थे ना तो वो भी इस समय भारत के अंदर घुश चुके थे और पस्ची मुत्तर भारत गुजरात हो गया महाराष्ट हो गया वहां कहीं सारे छेत्रों पर अधिकार करके बैठे थे तो इनी सकों में एक सासक था रुद्र दामन जिसका एक अभिलेक भी मिलता है गुजरात से जुनागड़ भी लेक तो यह जो रुद्र दामन था इसने अपनी पुत्री का विवाह किसी साथवाहन सासक से किया थ वसिष्ठी पुत्र पुलुमावी इसने जो है इसकी पुत्री से विवाह किया था वसिष्ठी पुत्र पुलुमावी एक मिला हां वसिष्ठी पुत्र पुलुमावी अगला कुशन देखते हैं साथवाहन सासकों की राज की भासा क्या थी तो इनकी राज की भासा क्या थी प्राक्रत थी ये भी आप लोगों को याद रखना है और जो गाथा सब्त सती हाल के द्वारा लिखी गई थी वो इसी प्राक्रत भासा में लिखी गई थी विशेश करके ना इनकी जो प्राक्रत भासा थी ना वो महराश्ट्रियन प्राक्रत थी कितने वर्स तीन सब वर्स तक पुराणों के अनुसार। 강ते निर्मित प्रशिदध चैत कौन सा है। तो जो बहुत धर्म से सम्बंदित होता है ना। चैत, बिहार, इस्दूप। तो धकन में प्रशिदध चैती का निर्मान हुआ उसना नाम आप लोगों को बताना है। आंद्रपरदेश की राजधानी है तो ये इसमें जो है किस सासक का उल्लेख मिलता है ये आप लोगों को बताना है यहां से एकी सासक का उल्लेख मिलता है तो वसिष्ठी पुत्र पुलुमावी वसिष्ठी पुत्र पुलुमावी इसका उल्लेख मिलता है अमरावती अभिले से अगला कुस्चिन है मनु इस्मृति की रचना किन सासकों के समय हुई थी मनु इस्मृति तो इसकी रचना जो है सुंग सासकों के टाइम पर हुई थी सुंग शाषक पुष्यमित्र शुंग अगनिमित्र शुंग तो उनके टाइम पर मनु इस्मृति की रचना हुई थी द